नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 4 जुलाई 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की Important News, क्योंकि आज तो एडिटोरियल तो आता नहीं है, सिर्फ एक न्यूज़ का वीडियो। ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बोल दी थी प्रीवियस संडे को ही कि आपको न्यूज़ डेफिनेटली मिल जाएगी संडे को, पर टाइमिंग मैं फिक्स नहीं कर पाऊँगा क्योंकि एक दिन मेरे को मिलता है, बहुत सारे काम होते हैं पूरे हफ्ते के बचे हुए, तो ऐसे में थोड़ा सा फैमिली को भी टाइम देना होता है, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं कौन कौन से Important आर्टिकल्स हमारे पास में अवेलेबल है अभी। देखो, सबसे पहले तो हम देखने वाले हैं यहाँ पर कि जो स्टॉक लिमिट की बात की जा रही है कि पल्सेस के ऊपर स्टॉक लिमिट हटा दी गई थी जब असेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट अभी पारित हुआ था, फिर उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने उस पर बैन लगाया था। तो जानेंगे मुद्दा क्या है। एक तो ये पॉइंट है। दूसरा, राफेल डील को लेकर के फ्रांस में जज का अपॉइंटमेंट हुआ है, तो क्या है ये राफेल डील, वो भी जानेंगे। तो दो पॉइंट्स यहाँ से Important हो गए। और तीसरा, यहाँ पर एक छोटा सा एक्सर्प्ट लेंगे कि वाइस चांसलर और चांसलर ऑफ यूनिवर्सिटी कौन होते हैं, जानेंगे। ठीक है, तो तीन आर्टिकल हो गए हमारे फ्रंट पेज से। इसके अलावा पेज नंबर 3 पे बस एक काम आपको करना है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी के बारे में डिटेल पढ़नी है और एक स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, इन दोनों स्टैट्यूटरी बॉडीज़ के बारे में आपको पढ़ना है। स्टैट्यूटरी बॉडीज़ का मतलब हो गया कि इनके पीछे पहले कानून लाया गया, एक्ट लाया गया और फिर उसके बेसिस पे इनको स्टैब्लिश किया गया था। तो एनजीटी के बारे में आप पढ़ोगे और स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड दोनों के बारे में पढ़ोगे। बाकी न्यूज़ इतनी Important नहीं है, बॉडीज़ Important है, जरूर देखेंगे आप। आगे देखते हैं, असम और मिजोरम के बीच में बॉर्डर को लेकर के इशू है, जानेंगे क्या है पूरा मुद्दा। इसके अलावा बॉम्बे हाई कोर्ट ने अपनी तरफ से एक स्टेटमेंट दिया है कि भाई जो होमलेस पीपल हैं उन लोगों को भी कुछ जिम्मेदारियां हैं कि वो देश के लिए कुछ अच्छा करें। जानेंगे क्या है इसमें स्टेटमेंट। वर्ल्ड पेज पे जानेंगे eye of fire, Mexico waters में अभी आग लगी है, जानेंगे क्या है पूरा मुद्दा। इसके अलावा इकोनॉमी पेज पे थोड़ी सी समरी लेने के साथ साथ में ये वाला जो आर्टिकल है जिसमें हम फॉरेक्स, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में जो सर्ज देखा गया है, इंक्रीज्ड राइज देखा गया है, वो जानेंगे। ठीक है, तो ये कुछ Important आर्टिकल्स है जो हम Discuss करेंगे। अब देख लेते हैं एक एक को डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है स्टॉक लिमिट्स ऑन पल्सेस, दालों पर स्टॉक लिमिट लगा दी गई है। Government order flies in face of farm law, जो अभी रिसेंटली तीन फार्म लॉज लाए गए थे, अब उन तीनों फार्म लॉज को देखो सुप्रीम कोर्ट ने तो सस्पेंड किया था कि अभी आप इनको इंप्लीमेंट नहीं करोगे, बट सेंट्रल गवर्नमेंट ने तो इनको तीनों को गार्ड ही दिया है। क्योंकि एक तो आपने देखा फार्मर्स का प्रोटेस्ट, चलो फार्मर्स के प्रोटेस्ट की बात तो एक तरफ करो, पर उसके बावजूद अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि चाहे फार्मर्स का प्रोटेस्ट कितना ही हो, हम तो इन लॉज को इंप्लीमेंट करेंगे। तीन लॉज, जिसमें एक तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को प्रमोट करने वाला था, दूसरा था कि एपीएमसी मंडीज के बाहर जो भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है उसको बेचा जा सके, और तीसरा था एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट में अमेंडमेंट। तो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट में जो अमेंडमेंट किया गया था उसमें प्रोविजन था कि अब कोई भी स्टॉक लिमिट इंपोज नहीं की जाएगी। हाँ, ये देखा जाएगा कि कोई अनफोर्सिन सर्कमस्टांस आ गई, मान लो कि किसी कंट्री से वॉर हो गया, पाकिस्तान के साथ युद्ध हो गया, फ्लड्स आ गए, फेमिन आ गए, पूरी मतलब ड्रॉट्स आ गए, कुछ भी परिस्थिति ऐसी होगी जिसके चलते अन-, अनकंट्रोलेबल सिचुएशन बन गई, मान लो खाने की व्यवस्था की बात करें, फूड की अगर बात करें, तो फिर गवर्नमेंट जो है वो स्टॉक लिमिट इंपोज कर देगी। पर आप देखो कि सुप्रीम कोर्ट ने हमें पता है इन तीनों फार्म लॉज को एक बार रोक दिया कि भाई आप इसको इंप्लीमेंट नहीं करोगे। दूसरा, सेंट्रल गवर्नमेंट ने इन तीनों लॉज को इस तरीके से गाड़ दिया है कि जैसे कि ये लॉज आए ही नहीं थे। देखो, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, सुप्रीम कोर्ट ने तो स्टे लगाया और मोदी गवर्नमेंट ने इनको इस तरीके से गाड़ दिया है ब्यूरीड, मतलब कि हाँ अब ये लॉज हैं भी कि नहीं। होता क्या है कि डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर के द्वारा अभी एक नए ऑर्डर रिलीज किए जाते हैं और उन ऑर्डर्स में कहा क्या जाता है कि स्टॉक होल्डिंग जो है उस पर अब लिमिट इंपोज कर दी गई, जबकि एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट में क्या कहा गया था कि कोई लिमिट इंपोज नहीं की जाएगी। अब उसी, उसी के जस्ट उलट, तो ऐसे में उन लॉज को बिल्कुल अब एक बार साइड में डाल दिया गया है। अब लिमिट भी किस में डाली गई है, सभी पल्सेज में छोड़ करके मूंग या फिर जिसको हम ग्रीन ग्राम बोलते हैं उसको, बाकी हर एक दाल के ऊपर स्टॉक होल्डिंग लगा दी है कि भाई ज़्यादा कोई स्टॉकिंग नहीं करेगा। जैसे मान लो कोई होलसेल ट्रेडर है, ठीक है, तो वो अपने यहाँ पर लिमिट कितनी कर दी उसकी स्टॉक की, 200 टन से ज़्यादा दालों को स्टॉक नहीं कर पाएगा। और या फिर कोई इंपोर्टर है, इसके अलावा कोई रिटेलर है तो वो 5 टन से ज़्यादा दालों का स्टॉक नहीं कर पाएगा। होता क्या था या नॉर्मली होता क्या है, अगर कोई भी स्टॉक मेंटेन करता है, इसका मतलब क्या हो गया कि मार्केट में दालें आ गई, दाल खरीद ली और अपने गोदाम में डाल लिया और अब वो धीरे धीरे बेच रहा है। अब इसमें डर ये रहता है कि दालें खरीद तो ली सस्ते में और स्टॉकिंग कर दी, और ये वेट करता है वो जिस बंदे ने ये परचेज़ किया है, जिस ग्रुप ने ये परचेज़ की सस्ते भाव में दाल, वो भाव का इंतज़ार करेगा कि भाव कब ऊपर हो रहे हैं और फिर उसके बाद में दालें बेचना शुरू कर देगा। तो ऐसे में मुनाफा कमाने के लिए ये एक गलत तरीका होता है जिसको स्टॉक पाइलिंग बोला जाता है, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो स्टॉकिंग बोल सकते हैं। तो ऐसे में क्या होगी, ये ब्लैक मार्केटिंग का भी एक माहौल बन जाएगा, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं हमारे बिजनेस एनवायरनमेंट के लिए नेगेटिव हो जाता है। तो उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए, एग्रीकल्चर में रिफॉर्म लाने के लिए असेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट में अमेंडमेंट लाया गया 2020 में। इसके चलते हमें पता है फार्मर्स का प्रोटेस्ट भी हुआ, पर अब क्या कर दिया कि भाई स्टॉक लिमिट अप्लाई कर दी। इस एक्ट के जो प्रोविजंस थे उसके जस्ट ऑपोजिट काम कर दिया गया है। इसके अलावा मान लो कि कोई भी आ, प्रोसेसर है या कोई प्रोड्यूस कर रहा है, तो ऐसे में दाल मिलर है, ठीक है, दालों की मिलिंग करता है, प्रोसेसिंग करता है, पैकेजिंग करता है, तो बोलो वो अपने पिछले 3 महीनों में जितनी रिक्वायरमेंट थी प्रोडक्शन की उतना, या फिर 25% उसका टोटल जो एनुअल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है उसका। तो पॉइंट यहाँ पर ये डेटा नहीं है, पॉइंट यहाँ पर ये है कि सरकार ने स्टॉक लिमिट इंपोज कर दी जो कि एसेंशियल कमोडिटीज अमेंडमेंट एक्ट के बिल्कुल ऑपोज में जाती हुई दिखाई दे रही है।
वैसे तो तीन लॉज जो आए थे उन तीन लॉज में से essential commodities act, essential, essential commodities amendment act 2020, इसके अगेंस्ट में देखो इतना ज़्यादा प्रोटेस्ट था नहीं। प्रोटेस्ट था दूसरे जो अदर लॉज थे, जिसमें एक तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को प्रोड्यूस, प्रमोट करने की बात की जा रही थी कि हाँ जी कॉर्पोरेट हाउसेज हैं वो फार्मर्स के साथ में एंगेज करके और अपना पहले कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे, फिर उसके बाद में एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस होंगी। दूसरा था कि जो एपीएमसी मंडीज होती है जो कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा रेगुलेट की जाती है, उसके बाहर भी अनाज को बेचा जा पाएगा जो भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वो। तो उसको लेकर के बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट देखा गया था दिल्ली में, पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी, यहाँ के किसानों के द्वारा। तो ऐसे में आप देखो कि ये जो स्टॉक होल्डिंग थी इस लिमिट को बिल्कुल हटा दिया गया था एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट के तहत, ठीक है। और ये बोला था कि लिमिट तभी लगाई जाएगी जब वॉर की सिचुएशन हो, फैमीन हो, कोई नेचुरल कैलेमिटी हो, ग्रेव नेचर की कोई सिचुएशन आ जाए, तो अचानक से कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्राइस राइज देखा जाए, माने मानो कि दालों के भाव अचानक से बढ़ गए, या फिर पिछले 12 महीनों में जो दालों के भाव रहे हैं उनके कंपैरिजन में, दाल का एग्जांपल दे रहा हूं, बाकी कोई भी कमोडिटी हो सकती है एग्रीकल्चरल, ठीक है, उसमें अगर 50% का राइज एकदम से देखा जाता है कि मान लो 100 रुपए किलो दाल बिक रही है पिछले 12 महीनों से और अब अचानक से 150 रुपए किलो बिकने लग गई है एक महीने के अंदर अंदर, तो उस टाइम पर स्टॉक होल्डिंग लिमिट लगा दी जाएगी कि भाई अब आप जो है, जो भी प्रोसेसर है, जो भी स्टोर करने वाला इंडिविजुअल है, वो इन दालों की स्टोरेज इस लिमिट तक कर पाएगा। पर देखो एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट में जो लिमिटेशंस लगाने नहीं लगाने की बात की गई थी वो तो होल्ड पे तो सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ ही रखा था। अब रही सही में सेंट्रल गवर्नमेंट की जो कंज्यूमर अफेयर डिपार्टमेंट है उन्होंने ये चीज़ ऑर्डर इशू कर ही दिया कि स्टॉक होल्डिंग। वजह क्या है, क्योंकि अभी इस टाइम पे बहुत सारे कारण ऐसे हैं जो आप जानते हैं। चलो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। पहले एक तो क्या है, ये तो देखो भाव दिए हैं रिटेल के 50 रुपये किलो, 100 रुपये किलो, ये भाव आपको याद भी नहीं रखने हैं ना आपको सम, समझने की ज़रूरत है, मार्केट में जाके परचेज कर लो, समझ में आ जाएगा। पॉइंट यहाँ पर अभी क्या है कि क्यों ये री इम्पोजिशन किया गया है स्टॉक होल्डिंग के ऊपर लिमिट्स का, इसके पीछे वजह है कि करंट ईयर में जो अभी देखो बुआई हुई है ना, एक तो इसमें ड्राई स्पेल हुआ है, ठीक है, जो खरीफ की सीज़न की जो फसलें अभी बुआई हुई है ना, इसमें क्या है, सूखा गया है ये टाइम, बारिश नहीं हुई, तो ऐसे में दूसरा फूड इन्फ्लेशन आपको पता है कितना महंगा हो चुका है, लगातार महंगाई बढ़ती चली जा रही है। तो ये दो ऐसी सिचुएशन है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट को कंपेल करती है कि आप स्टॉक होल्डिंग पे लिमिट लगाओ, नहीं तो लोग मार्केट में क्या करेंगे, दालों को इकट्ठा करना शुरू कर देंगे अपने गोडाउन्स में और फिर ये देखेंगे कि हाँ भाव बढ़ गए, फिर वो बेचना शुरू कर देंगे। तो ऐसे में तो कंज्यूमर राइट्स के अगेंस्ट में चला गया ये सारा, ठीक है। तो ये है पूरा मुद्दा। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। देखो नेक्स्ट न्यूज़ है, जज की अपॉइंटमेंट हुई है फ्रांस में राफेल डील को एक तरीके से स्क्रूटनाइज करने के लिए। बेसिकली 36 राफेल राफेल फाइटर्स की डील हुई हुई है, फ्रांस की एक कंपनी है डसॉल्ट, वो सप्लाई करेगी। तो ये टोटल 7.8 बिलियन यूरो का ये एग्रीमेंट है गवर्नमेंट ऑफ India और वहाँ पर आप देख सकते हो गवर्नमेंट ऑफ फ्रांस के बीच में, और वहाँ पर जो मेन कंपनी है उसका नाम है डिसॉल्ट, ठीक है, ये आपके सामने है। तो कुछ करप्शन के चार्जेज आए थे, कुछ इशू ऐसे थे कि हाईली सेंसिटिव इश्यूज़ को छेड़ा गया है या वहाँ पर कुछ डिस्क्रिपेंसीज हैं वो आई हैं। तो ऐसे में इन सारे मुद्दों को प्रॉब करने के लिए फ्रांस में जज का अपॉइंटमेंट हुआ है। और ये चीज़ कहाँ पर एक्सपोज की गई है, मीडिया पार्ट करके एक वहाँ पर वेब पोर्टल है, वहाँ पर ये चीज़ ओपन की गई है। तो बेसिकली राफेल जो है आपका ये फाइटर जेट है ना, इसकी डिटेल अब आप एक बार पढ़ लेना, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। देखो स्पेस, डिफेंस, इनसे रिलेटेड जो भी कुछ हो रहा है ना नया, तो उससे रिलेटेड आप ज़रूर पढ़ो क्योंकि ये क्वेश्चन आते रहते हैं, ठीक है। इसके अलावा आगे देखें, आगे तो फिर देखो पॉलिटिक्स की बातें ज़्यादा आ रही हैं, बस आप तो एक राफेल के बारे में अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। अभी फ्रांस फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रो, जब ये डील हुई थी India और फ्रांस के बीच में, तब फ्रैंकोइस होलांदे वहाँ के प्रेसिडेंट हुआ करते थे, बोलो उनको भी इंक्वायरी में लिया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अगेंस्ट में बातचीत, सवाल बहुत उठाए जा रहे हैं। इसी के अलावा जो डिसॉल्ट है, राफेल को प्रोड्यूस करने वाली कंपनी, वो रिलायंस के साथ में कोलैबोरेट करके काम कर रही है जॉइंट वेंचर में, ठीक है। डिसॉल्ट रिलायंस एरोस्पेस लिमिटेड, जिसमें 50% रिलायंस के स्टेक्स हैं तो 49% डिसॉल्ट एविएशन के हैं, जो कि नागपुर में स्टैब्लिश होगा। वो सारी चीज़ें बताई जा रही हैं। कांग्रेस डिमांड कर रही है कि एक पार्लियामेंट्री जॉइंट कमेटी स्टैब्लिश होनी चाहिए जो कि फिर बाद में इन्वेस्टिगेशन करे। ये फिर बाद में देखो पॉलिटिक्स आगे जो हमारे इतने काम की है नहीं। आगे चलते हैं। अब एक न्यूज़ तो इतनी काम की नहीं है देखो, पर काम की बात यह है कि जो भी स्टेट में यूनिवर्सिटीज़ होती है ना गवर्नमेंट की, तो वहाँ पर आप नोटिस किया आपने, जो भी यूनिवर्सिटी स्टेट में ऑपरेट हो रही हैं उनमें आपने नोटिस किया होगा चांसलर अपॉइंट नहीं होते हैं, वाइस चांसलर्स अपॉइंट होते हैं, ध्यान दिया होगा आपने। तो ऐसे में चांसलर कौन होता है, तो इसमें सीधा सा आंसर क्या है, अगर सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, ध्यान रखें आप, केंद्रीय महाविद्यालय विश्वविद्यालय है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, तो उसका चांसलर होता है president of India, number one. Number two, अगर स्टेट लेवल की यूनिवर्सिटी है तो उसका इसका चांसलर होता है governor of that particular state. तो ऐसे में वाइस चांसलर्स का अपॉइंटमेंट होता है। चांसलर्स तो ऑटोमेटिकली एक तरीके से आप कह सकते हो कि आ, एक कहते हैं ना कि हाँ, जैसे ही इस पोस्ट पे गवर्नर पे कोई भी बैठेगा तो ऑटोमेटिकली वो बन जाएगा क्या, chancellor of all all universities of that particular state, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बताने के लिए एक, एक पिक किया है पॉइंट। आगे चलते हैं। फिर आगे देखो हम आ गए पेज नंबर चार पे। यहाँ पर न्यूज़ ये है कि असम और मिजोरम बॉर्डर पे टेंशन आ गई, तो ऐसे में चीफ सेक्रेटरी लेवल की बातचीत होगी अब जुलाई नौ को। ये टेंशन है देखो एक हाईली डेंस फॉरेस्ट एरिया में, जो कि असम और मिजोरम की बॉर्डर पे है, ठीक है। ये लगभग एक किलोमीटर लॉन्ग बॉर्डर एरिया है बराक वैली पे। बराक वैली आप जानते हो, बराक रिवर फ्लो होती है कहाँ पे, नॉर्थ ईस्ट India में, ठीक है। जिसमें असम के तीन डिस्ट्रिक्ट आ रहे हैं, देख, एक तो छाछर, एक करीमगंज और एक हैलाकांडी, ठीक है। और दूसरी तरफ मिजोरम के डिस्ट्रिक्ट जो ज्वाइन कर रहे हैं उसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट रीजन्स की बात करें तो ये देखो आइजॉल, कोलासिब और मामित, ये तीनों डिस्ट्रिक्ट इन तीनों डिस्ट्रिक्ट के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं और हाईली डेंस फॉरेस्ट है, तो वहां पर कुछ एक पूरा एक कह सकते हो कि झोंपड़ियों का पूरा ग्रुप है, उसको लेकर के कॉन्फ्लिक्ट है कि भाई ये टेरिटरी मिजोरम की है या फिर ये टेरिटरी असम की है। तो ऐसे में यहाँ पर इसको लेकर के कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। ये देखो हटमेंट की बात हो रही है, तो मिजोरम कहता है कि ये फॉरेस्ट एरिया में हमारे में लोकेटेड है, ठीक है। तो ये डिस्प्यूट है दोनों के बीच में। अब देखते हैं मुद्दा तो क्या आता है, बाकी क्वेश्चन बन सकता है आपके सामने कि जो हैलाकांडी जो रीजन है वहाँ पर अभी डिस्प्यूट देखा गया था, ठीक है, तो वो कौन कौन से स्टेट्स के बीच में है, ये टेरिटोरियल डिस्प्यूट किसके बीच में है, तो आप बता दोगे। जैसे बेलगावी का नाम आता है तो महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच में डिस्प्यूट है, ठीक है। तो ये बहुत सारे देखो, ये है वो हैलाकांडी और कोलासिब डिस्ट्रिक्ट, ये जो बॉर्डर एरिया में डिस्प्यूट है ये मिजोरम और असम के बीच में, लिख लेना आप इसको। बाकी ज़्यादा कुछ Important नहीं है इसमें, इतना ही था। आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखो बात ऐसी है कि होमलेस पीपल जो हैं, जो भी लोग हैं जिन बेघर हैं, तो बोलो उनको भी कंट्री के लिए कुछ काम करना चाहिए, उनकी भी ड्यूटीज़ हैं कुछ, वो फुलफिल होनी चाहिए। ये बात कही गई है बॉम्बे हाई कोर्ट के द्वारा। देखो मुद्दा क्या है, एक पीआईएल पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन लगाई जाती है बॉम्बे हाई कोर्ट में, जिसमें डिमांड की जाती है कि जो भी बेघर लोग हैं उनको न्यूट्रिशियस मील मिले, फूड मिले तीन बार एक दिन में। नंबर टू, उनको फ्री शेल्टर मिले। Number three, clean public toilets की फैसिलिटी हो। Number four, that is bathroom requirement. फिर फ्री पोर्टेबल वाटर, साबुन की व्यवस्था भी हो, सैनिटरी नैपकिन्स की भी ज़रूरत हो। और ऐसे में ये व्यवस्था सारी किसके लिए की जाए, जो भी होमलेस इंडिविजुअल्स हैं, होमलेस फैमिलीज हैं, जो कि अर्बन पुअर्स हैं, इनके लिए। अब देखो ये बात पीआईएल तो लगा दी, एडवोकेट है इनका नाम क्रांति एलसी इनका नाम है, ठीक है। पर बात ये आ जाती है, जब ये सुनवाई हो रही थी तो बॉम्बे हाई कोर्ट ने ये कहा कि आप ये देखो कि क्या सरकार ने कोई वेलफेयर स्कीम नहीं चला रखी, क्या सरकार ने एम्प्लॉयमेंट नहीं दे रखा, तो इन होमलेस लोगों को एम्प्लॉयमेंट और लाइवलीहुड अर्निंग के लिए मेहनत करनी चाहिए, ना कि फ्री बीज के लिए कि उनके लिए फ्री में व्यवस्था कर दी जाए। नहीं तो क्या होगा कि आज ये जो जितने भी होमलेस या अर्बन पुअर्स हैं, इन लोगों को फ्री में सब कुछ ये मिलने लग गया, तो ये तो एक ज़िंदगी की बेसिक नीड्स पूरी हो गई, तो वो क्या मेहनत करेंगे? नहीं, और इनकी भीड़ फिर बढ़ेगी ही। तो ऐसे में इनकी ड्यूटी क्या है कि जो भी स्कीम्स ऑलरेडी चल रही हैं उन स्कीम्स में बेनिफिट ले, जॉब लें, उनके अंडर में काम करें। हाँ, जॉब नहीं मिलती है तो फिर बाद में गवर्नमेंट कॉम्पनसेट करे, वो एक बात बनती है।
दूसरा, हर एक चीज़ क्या स्टेट ही करेगा, that means government ही करेगी, तो फिर इंडिविजुअल का खुद के लिए खुद की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रह जाएगी, ये चीज़ यहाँ पर बोली जा रही है। तो पॉइंट क्या रहा है कि देखो जी, बहुत सारी स्कीम्स चल रही हैं, उन स्कीम्स के फ़ायदे उठाओ। आप एक तरीके से ये तो पूरी चीज़ें इस तरीके से मांग रहे हो कि जैसे कि हाँ बस फ्री में सब कुछ मिल जाए, तो बोले ये चीज़ तो हमारे लिए खुद देश के लिए घातक हो जाएगा, नहीं तो फिर लोग फिर मेहनत क्यों करेंगे। वो वाली बात यहाँ पर बोली गई थी मुंबई हाई कोर्ट के द्वारा। ठीक है, आगे चलते हैं। वर्ल्ड पेज पे एक छोटी सी न्यूज़ Important है, वो आप देख सकते हो, eye of fire Mexican waters में, मैक्सिको जो है कंट्री, उसके पास में आप देखोगे कि अचानक से समंदर के बीच से आग निकलना शुरू हो जाती है। तो ये हुआ क्या, ये होता क्या है, यहाँ पर देख सकते हो, फायर अचानक से शुरू होती है, पाँच दिन पाँच घंटे तक चलती है और उसको कैसे जैसे बुझाया जाता है। और ये फायर होनी शुरू होती है कहाँ पे, कू मालूब जाप, ये लोकेटेड है सदर्न रिम के पास में, जो गल्फ ऑफ मैक्सिको है वहाँ पर। अब गल्फ ऑफ मैक्सिको का मैप देख लेते हैं तो थोड़ा और मज़ा आ जाएगा। ये आपके सामने गूगल पे खोली हुई गल्फ ऑफ मैक्सिको है, देखो ध्यान से, ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इधर येलो वाला मैक्सिको आ गया, इधर आ गया क्यूबा जो कि मिसाइल क्राइसिस आप देखते हो कोल्ड वॉर में, इधर ये जमैका, ये कैरेबियन आइलैंड्स आ गए नीचे की तरफ, इधर क्यूबा और इधर ये फ्लोरिडा स्टेट है, कहाँ का, Florida province of United States of America. इनके बीच में ये है स्ट्रेट ऑफ फ्लोरिडा जो कि गल्फ ऑफ मैक्सिको को ज्वाइन करती है किससे, अटलांटिक ओशियन के साथ में। तो ये कुछ Important स्टेट्स है, कंट्रीज है, इनके बारे में आप ज़रूर देख चुके हो। अब जो मुद्दा है जिसकी हम बात कर रहे हैं उस पर चलते हैं फिर से। तो ऐसे में ये जो आग लगी है जिसमें कि एक पाइपलाइन जा रही है, ऑयल डेवलपमेंट है, ये फ्लैगशिप कंपनी है, मतलब एक कंपनी का काम है यहाँ पर, जो कि कू माल आ, मालूब जाप ऑयल डेवलपमेंट एंटिटी, ठीक है, ये कंपनी की मोस्ट Important फोर सोर्सेज में से एक है, ठीक है, ये पेमेक्स कंपनी है कोई, ठीक है। तो वहाँ पर अचानक से इस पाइपलाइन में कोई लीकेज हो गया और आग लग गई। तो कू मालोब जाप, ये लाइनें जिसको मैं एनसर्कल कर रहा हूँ ना, ये बड़ी Important है, याद ही रख लेना, ठीक है। आगे चलते हैं। अब लास्ट देखो इकोनॉमी पेज पे है हमारे लिए Important News कि surge of five billion dollars pushes reserve to new life time high. पाँच बिलियन डॉलर का एडिशनल जैसे ही आया, चाहे वो एफडीआई की वजह से आओ चाहे एफपीआई की वजह से आओ, foreign portfolio investment, foreign direct investment, इनकी वजह से रिजल्ट क्या रहा कि फॉरेक्स जो है वो हमारा हाई गया। कब? जून 25 को। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में हम देखो फॉरेन करेंसीज देखते हैं, जिसमें फॉरेन करेंसीज चाहे वो जापान की येन हो, चाहे pound sterling of you UK हो, या फिर आप यूरो की बात करो जो कि यूरोपियन यूनियन में चलती है, चाहे यूएसए के डॉलर की बात करो, इन सबको हम मोर और लेस एडजस्ट करते हैं, अप्रिशिएट करके, डेप्रिशिएट करके, बैलेंस बना करके, और यूएस डॉलर में इनको सबको कैलकुलेट करते हैं। तो ऐसे में फॉरेन करेंसी एसेट्स की बात करो तो 25 जून को पाँच सौ छियासठ।
ठीक है, 566 बिलियन डॉलर, ठीक है। इसके अलावा गोल्ड की बात करो 36 billion dollar. SDR special drawing rights, जिसमें आईएमएफ अपने हिसाब से कैलकुलेट करता है, पूरी जितने भी करेंसीज का रिजर्व होता है उसका एवरेज निकालें तो उसकी वैल्यू कितनी रही India के पास में, 1 बिलियन के अराउंड। सिमिलरली रिजर्व ट्रेंचेस की बात करें, जो दूसरे और रिजर्व्स हैं या कोई भी करेंसी डाली हुई है वो, तो ऐसे में 4965 मिलियन डॉलर, इसका मतलब हो गया 4 बिलियन डॉलर। इसी तरीके से टोटल कितना हो गया हमारे यहाँ पर, फॉरेक्स रिजर्व कितना हो गया था जून 25 को, 608 बिलियन डॉलर, जो कि लाइफ टाइम हाईएस्ट है, ये आप ध्यान रखें, ठीक है। ये देखो 603 से 608 हो गया। इसमें मेन जो पॉइंट थे वो क्या, एफडीआई और एफपीआई की वजह से रिजर्व में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आना, तो ऑटोमेटिकली फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है वो राइज हो गया। इसके अलावा जो फॉरेन करेंसी एसेट्स हैं, दूसरे कंट्रीज़ की जो करेंसीज हैं India के पास में, वो भी राइज हुई हैं, जो कि रिजर्व बैंक ऑफ India अपने पास में रखता है। इसके अलावा डॉलर्स की टर्म एक्सप्रेस किया जाता है, देखो ओवरऑल, चाहे आप यूरो की बात करो, चाहे पाउंड स्टर्लिंग की बात करो, चाहे जापानीज येन की बात करो, जो कुछ भी इंडियन सेंट्रल बैंक आरबीआई के पास में अवेलेबल है उसको डॉलर्स में कन्वर्ट करके फिर बाद में ओवरऑल कैलकुलेशन किया जाता है। गोल्ड रिजर्व की बात करें तो वो भी बढ़ा है, ठीक है। ऐसे ही आप देख सकते हो स्पेशल ड्राइंग राइट्स जो आईएमएफ के द्वारा, जो आईएमएफ की करेंसी है, बोलने को तो वैसे करेंसी नहीं है, पर आईएमएफ के द्वारा जिसको करेंसी का जो टैग दिया हुआ है वो भी मोर और लेस 1.498 बिलियन का बना हुआ है, वो भी आता है। और जो करेंसी में जो रिजर्व है, मतलब कंट्री का जो हिस्सा आईएमएफ में डाला हुआ है वो क्या लेवल पे चल रहा है, 4.965 बिलियन डॉलर। ये बहुत कम है, आप देखना आईएमएफ की कॉम्पोजिशन कभी पढ़ो, नहीं पढ़ी है तो प्लीज़ पढ़ो आप उसको, ठीक है। स्टैटिक पोर्शन में मिल जाएगा, या तो आपको रमेश सिंह में पढ़ने को मिलेगा, वहाँ पढ़ो। वहाँ नहीं पढ़ पा रहे हो तो आप लेटेस्ट सर्च कर लो आईएमएफ फॉर UPSC, आपको बढ़िया से बढ़िया वेबसाइट्स मिल जाएंगी किसी भी बढ़िया प्लेटफॉर्म की, और उसमें से नोट्स बना लो, ठीक है, कि India कौन से लेवल पे आता है, ठीक है। वहाँ पर यूएस, यूरोप, ये कंट्रीज़ और बाद में चाइना, अब ये एक दूसरे से ज़बरदस्त तरीके से वहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट है। कॉन्फ्लिक्ट तो क्या मतलब एक कॉम्पिटिशन है जी, ठीक है। तो देखो यही था, बाकी तो देखो रैंसमवेयर अटैक देखा गया है अभी यूएसए में, अभी जॉब्स उस लेवल तक नहीं पहुंच पा रही है यूएसए में। फेसबुक के अगेंस्ट में एंटी ट्रस्ट जो कंप्लेन है फिर से रजिस्टर की जा रही है, वो सारी चीज़ें चल रही हैं। इधर हमारे जो IT minister हैं उन्होंने ये कहा है कि भाई फर्स्ट कंप्लायंस रिपोर्ट की बात करें तो गूगल, फेसबुक ने तो देखो IT rules को बहुत अच्छे से फॉलो किया है, जो कि ट्रांसपेरेंसी की तरफ बहुत सही कदम है, जो कि अभी 26 मई 2021 से इंप्लीमेंट होना शुरू है। अनाउंस तो फरवरी में हो चुके थे, पर आपको पता है ट्विटर के साथ में तो अभी खींचतान चल रही है। इधर अमेजॉन, टाटा और इन्होंने ये कहा है कि जय जो नए ई कॉमर्स रूल अभी रिलीज़ कर किए गए हैं, अभी रिसेंटली हमने देखा था ना कि ई कॉमर्स कंपनीज को रेगुलेट करने के लिए भी नए रूल्स रिलीज़ किए गए हैं, बोला कि वो बिजनेस को बहुत ज़बरदस्त तरीके से हिट करेंगे, ये चीज़ बताई जा रही है। तो चीज़ें बड़ी वो है फौरी तौर पे, ऊपरी तौर पे जानने वाली, जो कि हमारे लिए इतने Important नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। एफ पी आई जो है वो बढ़ रहा है, ये सारी चीज़ें देखो, एफ डी आई एफ पी आई आप पढ़ ही लोगे खुद से, ठीक है। तो देखो डिस्कशन में इतना ही था इस वीडियो में। Thank you very much for watching this video.